एक बहुत बड़े अफसर ने ये पूछा, समण संघ अगर चंदा नहीं लेता तो इसकी बड़ी-बड़ी संगतियां कैसी लगती हैं, और जो लोग संगति में आते हैं वो खुद का खर्चा देते हैं, अपने खर्चे से आते हैं, वहाँ भाग लेने का, कार्यक्रम में हिस्सा लेने का खर्चा देते हैं, तो क्या वो चंदा नहीं है? ऐसी भ्रांति और भी बहुत लोगों की हो सकती है। इसलिए ये वीडियो जो लोग चंदे का धंधा करते हैं उन तक जरूर पहुंचाएं। समण संघ का जो दूसरा नियम है वो है चंदा कभी नहीं, यानी समण संघ पब्लिक से कभी भी चंदा नहीं लेगा। पर समण संघ जब भी कोई कार्यक्रम करता है, दो तरह के कार्यक्रम करता है। पहला कार्यक्रम होता है फ्री की जगह ढूंढिए, कोई धर्मशाला, कोई Ambedkar भवन, कोई गार्ड के भवन, कोई सतनामी भवन, कोई जो धर्म का स्थल है, कुछ भी, चौराया, किसी का घर या छत या पार्क, जो मिल जाए, और अपना खाना साथ लेके आइए और दो रोटी ज़्यादा लेके आइए, ताकि कोई दूर दराज से व्यक्ति आए, कोई भिक्खु आए, कोई भिक्खुणी आए, कोई संत आए, कोई गरीब आए, कोई लाचार आए, कोई मजबूर आए, कोई बूढ़ा आए, कोई बेसहारा आए, तो उसके खाने का प्रबंध भी संगति में हो जाए। और हो सके तो अपना बिछावन यानी आसन लेके आए, और नहीं तो वहाँ पर जो लोकल लोग होते हैं, जो लोकल स्पोक होते हैं समण के, समण संघ के, वो कुछ ना कुछ अरेंजमेंट करते हैं दरी चांदनी का, और वो आपस में कंट्रीब्यूशन करते हैं, पब्लिक से पैसे नहीं लेते। जैसे कहीं मान लो टेंट का खर्चा हज़ार रुपये का पड़ा और वहाँ पर बीस स्पोक हैं तो पचास पचास रुपये वो डाल लेते हैं, पर किसी पब्लिक से नहीं मांगते। इस प्रकार पहले प्रकार की जो संगति है वो संगति बहुत ज़्यादा लगती हैं, जो बिना पैसे के होती हैं। लोग आते हैं अपने खर्चे से, संगतियों में हिस्सा लेते हैं। वहाँ पर अगर कोई समण ग्रंथ खरीदता है या कोई कैलेंडर खरीदता है या कोई समण संघ की सामग्री खरीदता है तो अपने पैसे से लेकर जाता है, और उनको जो सामग्री मिलती है वो एट पार मिलती है, नो प्रॉफिट नो लॉस पर। जैसे समण ग्रंथ तेरह रुपये साठ पैसे का पड़ता है तो तेरह रुपये साठ पैसे का आप ले जाइए, आने जाने का खर्चा मिला के पंद्रह रुपये से ज़्यादा नहीं बैठता वो। और जो बड़ा समण ग्रंथ है वो चौबीस रुपये पचास पैसे का है, पच्चीस रुपये में मिल जाता है, जो छियानवे पेज का है, अस्सी ग्राम के पेपर पे लगा हुआ है और बहुत अच्छी प्रिंटिंग में वो बना हुआ है।
तो इस प्रकार जिसको भी जो सामान लेना होता है वो अपने पैसे से लेता है। संगति लगती है, लोग अपने अपने खर्चे से आते हैं, अपना अपना खाना लाते हैं, अपना अपना बैठते हैं, संगति करते हैं, चले जाते हैं। दूसरे प्रकार की जो संगति होती है वह वो संगति होती है जो साल में एक या दो बार लगती हैं या स्टेट में एक दो बार लगती हैं, जिसमें बड़ा कोई किराए का हॉल या ऑडिटोरियम लेना पड़ता है और सभी लोग चूंकि दूर दूर से आते हैं तो अपना खाना लेके नहीं आ सकते क्योंकि खाना ख़राब हो जाएगा। और ज़्यादा लोग आते हैं इसलिए जो लोकल लोग हैं वो अपने घरों से खाना नहीं ला सकते क्योंकि वो उन लोगों के कार्यक्रम के इंतज़ाम में भी लगे रहते हैं कई कई दिन से, तो खाना लाने की स्थिति नहीं होती। तो ऐसे में सामूहिक रूप से जो पुराना नियम था कि अपना अपना खर्चा सब देंगे, तो ये तय हो जाता है पहले कि स्टेडियम का या ऑडिटोरियम का खर्चा, बैठने का, लाइट का, जो फ्लैक्स लगते हैं उसका, जो वहाँ कोई छोटा मोटा इंतजाम होता है उसका, हलवाई का, खाने के सामान का, चाय का, बिस्कुट का, जो भी अरेंजमेंट हाउस पास करता है, जितनी बड़ी संगति होती है, एक दिन की है तो एक दिन के हिसाब से, तीन दिन की है तो तीन दिन के हिसाब से, चार दिन की है तो चार दिन के हिसाब से, सात दिन की है तो सात दिन के हिसाब से, दस दिन की है तो दस दिन के हिसाब से। वो खर्चा लगभग पहले से ही तय करके बता दिया जाता है कि जो भी व्यक्ति इसमें भाग लेगा उसका इतना खर्चा पड़ेगा। जो भी व्यक्ति भाग लेने आते हैं वो अपना खर्चा एडवांस में देते हैं। एडवांस में इसलिए देते हैं ताकि पैसा पहले ही इकट्ठा हो जाए और ऑडिटोरियम की बुकिंग, हलवाई की बुकिंग, खाने का सामान, ये सब एडवांस में आ जाए। कुछ लोग जो नए आते हैं वो वहीं पैसे दे देते हैं। ये सारा का सारा जितना भी खर्चा है व्यक्ति अपने ऊपर करता है, अपने खाने, अपने बैठने और अपने अरेंजमेंट, अपने सुनने के लिए सारा कुछ करता है। इसलिए खर्चा वही देता है जो संगति में हिस्सा लेता है। इस बात को आप ध्यान से सुनिए, खर्चा वही देता है जो संगति में हिस्सा लेता है, या ये कहें कि खर्चा उसी से लिया जाता है जो संगति में आएगा। कोई व्यक्ति अगर ये कहे कि संगति में आने जाने का जो खर्चा है बैठने उठने का वो तीन सौ दस रुपये पड़ा, तो आप हमसे तीन सौ दस रुपये ले जाइए पर हम नहीं आएंगे, तो समण संघ उसके पैसे नहीं लेता। कोई व्यक्ति ये कहे कि हमसे दस हज़ार रुपये ले जाइए, हज़ार रुपये ले जाइए, पाँच सौ रुपये ले जाइए, या तीन सौ दस की बजाय तीन सौ बीस रुपये ले जाइए, तो समण संघ पैसे नहीं लेता। समण संघ उतने ही आदमियों के पैसे लेता है जितने आते हैं। तीन सौ दस के हिसाब से तय हुआ तो तीन सौ दस के हिसाब से, एक सौ पचास के हिसाब से तय हुआ तो एक सौ पचास के हिसाब से, चार सौ पचासी के हिसाब से तय हुआ है तो चार सौ पचासी, और अगर पाँच सौ दस रुपये हुआ है तो पाँच सौ दस रुपये, या बड़ी संगति है अगर उसमें खर्चा चौदह सौ रुपये पर डे आता है रहने खाने पीने घूमने का, तो चौदह सौ रुपये पर डे के हिसाब से।
लिया उतना ही जाता है। और संगति में किसी भी हालत में उन लोगों से कोई भी खर्चा नहीं लिया जाता जो नहीं आते। इसका मतलब ये हो गया कि जो व्यक्ति आते हैं वो अपना खर्चा देते हैं और जो व्यक्ति नहीं आते उनसे खर्चा नहीं लिया जाता। चंदे में ऐसी कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होती। चंदे में ये कहा जाता है, आप आओ या ना आओ और हमको पैसा दे दो, और जितना ज़्यादा पैसा दो उतना ज़्यादा अच्छा, उतना ज़्यादा आपका प्रचार करेंगे, उतना ज़्यादा आपका नाम नाम करेंगे। ये सारी बातें वहाँ चलती हैं। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि चंदा जो होता है वो जबरन लिया जाता है, चाहे व्यक्ति आए या ना आए। चंदा जो होता है वो पैसा इकट्ठा किया जाता है। कार्यक्रम का खर्चा अगर एक लाख का है तो बीस लाख इकट्ठे किए जाते हैं। चंदा क्या होता है? हर व्यक्ति पर दबाव डाला जाता है कि आप कार्यक्रम के लिए पैसा दो और मोटा पैसा दो। जबकि संघ जो सेल्फ फाइनेंस पे चलता है, खुद के खर्चे पे चलता है, वो कहता है कि जो आएगा वो खर्चा देगा, जो नहीं आएगा उससे संघ उसका खुद का खर्चा नहीं लेगा और जो खर्चा होगा वही लेंगे, ज़्यादा नहीं लेंगे। इसलिए जब संघ की संगति लगती है और अपने खर्चे पर लगती है तो संगति खत्म होने से पहले एक्सपेक्टेड जो लगभग वहाँ खर्चा हुआ है तो लगभग खर्चे का हिसाब, इंटरिम खर्चे का हिसाब वहाँ दे दिया जाता है, बता दिया जाता है संगति में ही कि इतना पैसा आया, इतना पैसा इंतजाम में लगा, इतने पैसे की शॉर्टेज पड़ी या इतना पैसा एक्सेस है। शॉर्टेज पड़ी तो जो स्पोक हैं लोकल वो अपनी जेब से भरते हैं, क्योंकि खर्चा उन्होंने तय किया था, कम क्यों तय किया उनकी जिम्मेदारी है। और अगर एक्सेस होता है पैसा तो उसको हाउस तय करता है कि उस पैसे का क्या करना है। वो हाउस के जो छोटे मोटे खर्चे होते हैं, जैसे जूम का खर्चा है या कोई छोटे मोटे खर्चे इमरजेंसी का जाते हैं, उसमें चला जाता है। इस प्रकार जो चंदे का धंधा है और जो समण संघ अपने खुद के खर्चे पे सेल्फ फाइनेंस पे संगति लगाता है, उसमें ज़मीन आसमान का अंतर है। चंदे के धंधे में आज तक किसी भी व्यक्ति ने कभी हिसाब नहीं दिया। आप हिसाब मांगोगे तो कहेगा कि तुमने पैसा दिया, और अगर पैसा भी दिया है तो भी हिसाब नहीं देगा। आज तक किसी ने भी चंदा ले जाने के बाद हिसाब नहीं दिया। साल दर साल आते हैं, कोई नहीं बताता कि पहला पैसा कहाँ खर्च हुआ, कोई नहीं बताता कि इतने दिन से चंदा इकट्ठा कर रहे हो तो अधिकार क्यों नहीं बच रहे, कोई नहीं बताता कि उनतीस लाख संगठन चंदा इकट्ठा करते हैं तो क्यों करते हैं, कोई नहीं बताता कि धम्म के इतने सारे लोग हैं अलग अलग चंदा क्यों इकट्ठा करते हैं, कोई नहीं बताता कि इतनी सारी राजनीतिक पार्टियां हैं समणों की अलग अलग क्यों हैं और क्यों चंदा इकट्ठा करती हैं, कोई नहीं बताता कि bamcef के अलग अलग टुकड़े क्यों हैं और सभी पैसा क्यों इकट्ठा करते हैं, अगर सभी का उद्देश्य एक है तो। पर समण संघ से आप जिस भी कार्यक्रम का, जिस भी संगति का जब चाहे तब हिसाब ले सकते हैं, क्योंकि समण संघ सारा हिसाब पब्लिक को देता है।
जिन्होंने दिया, जिन्होंने हिस्सा लिया उनके लिए भी, जिन्होंने नहीं दिया, हिस्सा नहीं लिया उनको भी, सभी समणों का। क्योंकि समण संघ ये कहता है कि जो पैसा दिया जाता है वो समाज का होता है, इसलिए समाज में सब बराबर होते हैं, चाहे कोई चंदा दे या ना दे, चाहे कोई पैसा दे या ना दे, चाहे कोई आए या ना आए, चाहे कोई खुद का खर्चा करे ना करे, इसलिए सबको हिसाब मिलना चाहिए। पर संगठन इस बात को नहीं मानते। संगठन कहते हैं कि जो हमें पैसा देगा हम तो उसको भी हिसाब नहीं देते, तो बिना पैसे दिए वाला अगर हिसाब मांगता है तो उसको कैसा हिसाब, उसको तो सिर्फ फटकार मिलती है। ये बारीक सा अंतर है। धन्यवाद।